Hello students, previous video में हम लोगने sonometer 2 के calculation में T upon square mean का value का लगा, गो 8886.50, 8886.50 ऐसे बाइन लगा लगा, इसमें next calculation में, mean value में हम लोग अप्टेन का चकें, उसमें भी next calculation में unknown mass find करना हुता है, इस experiment के 2a में, जैसे के मैं आपको पैने ही बता है, T upon square और श्क्रट ये show करना, दूसरा unknown mass, mx find करना है, ये 2 points हम लोगने इस experiment से update करना है, ये 2 points, calculation as well as graph से करना है, तो अभी हम लोग T upon square is equal to constant show कर चुके है, अभी मेने जो ये थे values में, उसमें मेरा T upon square mean मिल रहा है, 8886.50, अभी हम लोग उसी value को continue करते हुए, unknown mass for the given experiment find करते, उसके लिए आपको एक formula जूस करना है, और ये graph में आप table के नीचे लिख सेकते हो, या फिर right page पे lines के rules के page पे लिख सेकते हो, calculation part, उसमें unknown mass का formula आपको ये लेना है, T upon square mean value into Lx square divided by 980, ठीक है, तो हमारा जूट किया upon L square mean value मिल रहा है, वो 8886.50 है, इंटू, हम लोग ने जो reading लिए था, उसमें Lx square का value था, 110.25, ठीक है, तो 110.25 मिल रहा है, आपको revise कर के लिख सेके लिख सेके लिख सेके लिखा था, उसमें M था, उसमें T था, और उसमें L1, L2 mean L, से बाइट था, जैस में, अब को आयना दे रहा है, ये Lx square किसे लिख से लिख से लिख से लिख, उसके बार हम लोग ने ये 1, 2, 3, 4, 5 रहा है और जो last हो जो था, उसमें L1 का value 10.5 था, L2 का value 10.5 था और mean था 10.5 और उसका जो square ये मिला है, 110.25, तो L square के के कॉलम में अपके operation table में L2 के कॉलम में लाश्रों का जो value है वो अपका L2 है अपका L2 है अब अन्नोन mass के लिए जो corresponding length है उसका square अपका L2 है तो वो value में इदर दूस करना हूँ, calculation simple है, log से ही करना है आपको उसमें 80 upon L2 mean का value लिखा और L2 का value लिखा और L2 का value लिखा divided by 980 करना है, 980 क्योंकि हम लोग जो mass निकल रहे वो gram निकलना है और यो tension है वो time है तो tension को divide by 980 करोगे तो आपको जो भी मिलेगा वो gram निकलना है इसलिए हम लोग लोगे 980 से divided कि रहा है इसलिए हम लोगे लिखना है, is equal to anti log of log of this value that is 6.50 then log of 110.25 and minus log of 90, okay So मैं अभी इसके log find करके लिख रहू है anti log of, log of 886.50 में decimal के पहले 4 digit है इदर आएगा 3 point, उसका log में हम लोग भी देखें के, इदर decimal के पहले 3 digital है तो उसका log आएगा 2 point, minus इसमें decimal के पहले 3 digital है तो इदर आएगा 2 point, इसके log point करके मैं इदर लिख रहा हूँ, ओके, log table का यूज़ करके मैंने ये log लिखा है, 88 में 8 and 6 common difference देखना होता है लेकिन ये number 5 या 5 से बढ़ा हो तो इदर हम लोग 7 common difference देखेंगे तो 88 में 8 number का column and 7 common difference देखेंगे मुझे आंस्के में जोता है 94, 87, उसके बाद इदर भी 11 में 0 देखना है log table में and 2 common difference भी देखेंगे क्योंकि ये अगे बाला जो number हम लोग 5 से बढ़ा है इसलिए हम लोग इदर 3 पकड़ेंगे तो 11 में 0 and 3 common difference देखेंगे आता है 0, 4, 2, 5 similarly 980 में, 98 में 0 देखेंगे जागे सिनलता है 99, 12 अब इसलिए नॉर्मल काल्कुलेशन हम लोग करेंगे NT log of 10 अब लोग करेंगे 7 plus 5, 12, 1 carry 8 plus 1, 9 plus 2, 11, 1 carry 4 plus 1, 5 plus 4, 9, 9 plus 0, 9, 2 plus 3, 5 minus 2.9912, subtraction में, NT log of 2 minus 2, 0, 1 minus 1, 0, 9 minus 9, 0, 9 minus 9, 0, okay now 5 minus 0 is 3, so coincidentally ये पुरा subtraction 0 या या या, and 5 minus 2, 3 या, हम लोगो देखना है 0, 0 में 0 है, जरो कमीं दिफरेंस उम्लों पदेखना है, तो आपका NT log में नमबर आएगा, अपक्के N-book में NT log के पेजे इस, पेज नमबर 163 और 164 का है, तो 0, 0 में 0, उम जरो कमीं दिफरेंस अपका आता है, वन थाउजन इंदर आया वन थाउजन नॉर्मल हम लोग डेसिमल एक डिजित के बाद दें इंटू 10 देश्टू 3 करेंगे तो अपका अंसर मिलेगा वन थाउजन ग्राम तो हमारे कैलकुलेशन में अन्नोन मास का पाहिवा गया वन थाउजन ग्राम ओके अभी नेच्ट पॉइंट हम लोग देखने जा रहा है वो है ग्राफ को ऐसे प्लॉट करना है और ग्राफ से भी प्लॉट करना है एस वेल अन्नोन मास पाहिए जो मैंने एक्जामपल के लिए रिडिग दिया है वहीं कंटीर्यू करके मैं ग्राफ ड्राव कर रहा हूँ लेकिन आपको यह जो सब करना है यह वैल्यू अपका अलगा यह यह वैल्यू अपका अलम है तो उसके सब से उसके से हूँ एक् JONक को मैं उन लोको वन 17 मिटर से मतला है उसके बात यह जो एक्जामपिश लेगा वहमारा T Luxe से और जो й May आफ है वो T versus elsewhere का रही है तो उसमें T के जो values है वो values मैंने observation table से just T का column का पी है ये अलग table नहीं है जो main observation table हम लोग ने draw किया है उसमें से ही मैंने just T का value consider किया है as well as उसी table में elsewhere का column है उसमें values जो आया है वो मैंने लिखा है तो ये जो table है वो separate table नहीं है वही जो अम लोग ने लोग ने लोग ने use किया था या main observation table है उसका ये table है उसमें अम लोग को ये 4 point plot करना है तो T के जो points अगर देखेंगे तो इदर last में 4 zeros है सभी नंबर में last में 4 zeros है इसलिए हम लोग पहले से ही इसको 10 less to 4 करना है तो अगर हम लोग अभी point देखेंगे तो ये 4 zeros को ignore करके देखेंगे आप अपने log table में या फिर calculation table में ये 4 zeros erase मत करो आपको देखते समय उनले ये रिखना है ये 49 पकड़ना है 98 पकड़ना है 147 and 196 into 10 less to 4 ये factor ले लिया है वही calculation वही adjustment जाए ठीक है तो कि हम लोग ने 4 zeros को थोड़ा सा side में रखेंगे तो कि हम लोग को ये जाओंगे बड़ा नंबर लेखेंगे तो graph में point plot करते समय दिक्कत आजाए इसमें तो हम ये अमारे जो number है वो है 49 minimum and maximum 196 similarity L square के जो values है उसमें देखो 69.7 minimum value है and maximum value 189 तो अगर मैं graph page की तरफ देखता हूँ तो इस graph में अगर मैं 1 cm से को तो 10 पकड़ता हूँ तो total 200 तक मुझे जो जाना है वो 200 तक हम लोग जाना है सकते इसलिए मैंने क्या क्या है 1 cm तो 20 पकड़ा है 20, 40, 60, 80 अब तो 200 तक लिए इसमें तो अपका scale आएगा scale अपके graph paper में है right hand side में, top में अपको scale दिखना है scale देखो क्या आएगा है on x-axis क्या ही आपके आपके x-axis के 1 cm तो 20 लिए है into 10-4 लिए है और कोई भी axis पे आप quantity लिखते है तो उसका unit भी निखना ज़िए है तो इसका unit 9, so there I have 15 to 10-4, 9 similar लिया on y-axis क्या होँआ ज़िए है भी y-axis पे values 60 60 कम से कम है maximum 200 खिक है या 190 खिक है कम लोग क्या आपके लिए है तो ना जो वर्टिकल लाईन है उसके लिए अपके लिए अपके द्रापे के रवी जगा बहुत तो आइदर आप 10 से चालो करो या फिर 20 भी ले सकते हैं दो प्रोब्लम में तो मैंने क्या किया है 10 20 30 मतलब 1 cm को 10 माना है क्योंकि आपर वर्टिकल लाइन में ग्राफ लाइन ज्यादा होते हैं तो हम लोग इसको 1 cm 10 मान किये भी तो इसको या फिर 20 तक जा सकते हैं या फिर 190 तक हम लोगो जाना है आपके ग्राफ पेश पे पिंग जड़न में तो इसका जो एक्सिस है यह जो तम है वा एक्सिस पे वो है हमारा L स्क्वेर और इसका इडिट है सेंटिमेटर स्क्वेर तो मैंने 1 cm को 10 माना है तो इदर वा एक्सिस का एला 1 cm is equal to 10 cm स्क्वेर ज़स्ट अब अब लोग इसी ल और L स्क्वेर में 69.7 तो 49 एक्सिस के अब लोग उप्टेन कर सकते है इसमें तो इदर देखो 40 to 60 में एक मिडल लाइन दिखेगा आपको वो हमारा 50 का लाइन है तो 40 के जगह में 50 पकड़के इदर वा एक्सिस पे 69.7 69.7 अब लोग ले सकते हैं यह जो बैल्यूस है अब लोग को इग्नोर करने है आगे के तीन वैल्यूस तो इदर 69.7 इदर आपका 60 है इदर 70 है और इस बिट्रिंग 10 लाइन से यह को पता है वाज सेंगे लोग तो 60 से से लिए के 70 तक 10 लाइन है तो 70 के पहले जो इक लाइन है वा हमारा 69 करेगा और 69.7 69.7 भी लोकेट नहीं कर सकते है क्योंकि 70 और 69 में कुछ भी लाइन नहीं है तो आगर आप 69 पको यहा फिर 70 पकरो तो अभी आपको पता है कि 69.7 मतर यह वैल्यू पास से बढ़ा है तो हम ठीक है नेक्ट पॉइंट पिलिए 98 एंड यह वनवन 4.49 भी भी आपको पता है कि 98 राउंड अप करेंगे तो 100 हो जाएगा क्योंकि 98 इसमें लोग लोकेट नहीं कर सकते है 90 to 100 में 10 लाइन है अगर 90 to 100 में 10 एक मिलिटा इधर गलती से मेंने 80 लिखा है इस फुल भी 100, 120, 140, 160 180 and 200 लाइन है तो 100 से लेकर 100 80 to 100 में 10 लाइन है तो जो फिट लाइन है वह हमारा 90 का अग्त आएगा 90 to 100 में पास रही हो जाएगे तो अगर 90 to 100 में 5 लाइन ही तो 98 को लोकेट नहीं कर सकते है तो उट्स राउंड अप वैलीड लेंगे 100 तो 100 के लिए इसह एह 100 के लिए 100 के ल तो आपके जो पहले जो डिजिट्स है वो ही आपको देख के डिजिट है वो आपके ग्राफ के लिए पॉइंट लेना है चार जिलो छोड़के डिजिट लेना है अभी 98 के लिए 100 पकड़ा उसके लिए करस्पोंडिंग पॉइंट है 114.4 अभी 114.4 तो आपके लिए 114.5 पकड़ेंगे लेकिन एस सच 114.5 भी को फिल नहीं कर सकते है तो हम लोग इदर 115 पकड़ेंगे कुंसा पकड़ेंगे 115 तो कि ये 0.5 हो जाएगा 0.5 भी होने के बाद भी इदर राउन लप करने के लिए 5 पकड़ना पड़ेंगे पड़ेगा तो इदर 115 आएगा तो 100 के लिए 115 तो ये 100 है और ये 117, 120 है इसके लिए मिदल बारा जोगा आएगा 115 है तो इक विल बी इस पॉंट यह हमादा की ये पॉंट है ठीक है मैं अंडा से लिए रहा हूँ ठीक है थर्ड पॉंट को इसा है 147 के लिए क्लिए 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 पड़ेगा आपको 150 पड़ेगा 150 इतरा लोकेट कैसे होगा इजिली होगा 140 और 160 के बीच में 150 है ठीक है तो ये 150 के लिए क्लिए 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 165.1 को छोड़ दो कि 165.1 हम लोग लोकेट नहीं कर सकते तो 165 हम लोग लोकेट करेंगे 165 अभी मेरे इस बोल्ट पर में शो नहीं कर सकता लेकिन जैसे 110 120 160 आपको मिलेगा है 160 और 160 के बीच में जो 5th लाइन है तो आपका 165 होगा हम लोग टाइंड बिंग अज्यूम कर रहे है जस्ट आइंड बिंग में अज्यूम कर रहा हूं कि 150 के लिए इधर दरा 160 का पॉइंट लिए है ऐसे अज्यूम करके चल रहा हूं ओके सिमिनर लिए तो 196 मतलब 200 पकड़ना पड़ेगा और 190 पकड़ना पड़ेगा तो 200 मतलब याएगा 190 आपके वर्टिकल लाइन में अपको मिलेगा 192 पॉइंट है ऐसे आपके चार पॉइंट अपको प्लॉट करना है ठीक है तिससे रिपेट कर रहा हूं 49 के लिए राउंड प्लॉट करना है और आपके ये वैल्यूज अलग अलग रहेंगे क्योंकि आपका रीडिंग अलग अलग है इसलिए तो इसमें भी आप जितना हुसर के लिए जो डेसिमन के पहले वैल्यू से उसको राउंड पहले पकड़ो इसके सब से पॉइंट पाट करो और मैं अभी दो इजस एक्जामपहल के-ल्प ये लाईन दोगरो क्याएं समयर अग्समय अगा चैनन के पॉइंट रहा है समुझन मुह जया ढूल हुद कि इसे पॉइंट गरिंदे पउंट के लून करो कि आपको इसे पास होने की वैसे नेसेशिटी नहीं है, तो ऐसा लाइन द्रॉआ करो, कि सब पॉइंट से वो नजदी जाने वाले चाहिए, तो यह लाइन में, अगर लाइन किसी भी पॉइंट से नहीं जारे तो भी चलेगा, लेकिन यह लाइन सब को बैलन्स करके जारे, तो ऐसे ला आपको जो 4 पॉइंट मिलेंगे, 1, 2, 3 और जो 4 रहेगा वो, उसमें सी भी आपको थोड़ा सा बड़ा स्वेल लेके, ऐसा लाइन द्रॉआ करना पड़ेगा, कि वो लाइन सब कोईंट से नहीं कहीं तो भी चलेगा, लेकिन वो लाइन के अजू बाजू में सब कोईंट से आपको फूर्थ लाइन पॉइंट के बारे में सोचना पड़ेगा, अभी इस ग्राफ के बार, आपको एक्जैट ले क्या करना है, 1 by slow पॉइंट मतलब अपकर T upon enhancement का value नहीं, याद रखो, जैसे मैं बोर्ड के बता रहा हूँ, वैसे आप आपके pink journal में carry करोगे, 1 by slow पतलब आपको फॉर्मेल आएगा, x2-x1, y2-y, y2-y, अभी x2, x2, y2, y2, y1 किदर से मेंगे, इसी लाइन पे, इसी लाइन पे, आपको कोई भी दो पॉइंट दे रहा है, अभी तख अपने 2-3 achievement किया है, ग्राफ किया है, उसमें कैसे points लेट कर रहा है है हम तो कोई भी लाइन प है, ये point, ये point में मेरा e x2-line 60 और e 70 है, तो मेरा पहला ही जा point आगया, 60 and y6 को मेरा आगया, 70, okay, तो 60 and 70, so 60 and 70 मेरा e x2-y ओंड है, similarly ऐसा दूसरा point देखो, इसी लाइन पर आप पुड़ा check करो, इसी लाइन पर अगर में ये point लेता हूँ, कोई भी दो point, अगर 100 का में मार्क करता है, तो 100 के लिए corresponding value, exactly जो के लिगा वो लिखो, ऐसे round-up value बिलना चाहिसे नहीं, 100 के लिए जो value है, वो लिखो, या फिर आप high-millimeter की इंटरसिशन भी bold रहते है, ऐसे कोई point, line के उपर है, और ऐसे दू point का 4, square करना है, slope point कर देखे है, तो समझो कि ये line इसमें से जो pass हो रहे है, उसमें 100 का मार दिख रहा है, और 110 का दिख रहा है, तो मैं ये point में ला हूँ, 100 and 110, तो मैं ये point में ला हूँ, 100 and 110, तो मेर आप ये rule के पेश भी आप calculation कर सकते हो, x2 minus x1 मतलब मेरा ये, x2 ये x2 ये x1 है, so ये 110 आएगा, 100, minus x1 है मेरा 60, similarly 110 है y2, minus y1 है 70, अभी एक point याद रहा हूँ, हूँ लोगो ने x के लिए 10 देश्टू 4 फैक्टर लिया था, तो आपके calculation में x के लिए 10 देश्टू 4 तो आपक से 70 है, उतना मिलता है, वो भी 14 मिलता है, fortunately ये round-up है जिका आप answer 1 रहा है, इंटू 10 देश्टू 4 आएगा, इंटू 10 देश्टू 4 मतलब 1 के उपर 4 देश्टू, मतलब 10,000, लेकिन आपका अगा ये number round-up नहीं मिल रहा है, अलल अलल अलग है, और division तोड़ा सा पॉप्टिक अगा ये number-up है तो मैंने direct 10,000 दिखा है, और इसका निटाएगा 9 per centimeter square, ये T upon as per अपका graph का हो चुका है, आपको पता है कि 2 points हम लोग find करने वाले graph से, एक T upon as per mean, ये अभी हम लोग को मिला है, अभी हमारा पॉप्ट सा point बाकि Mx find करना बाकि है, ठीक है, Mx कैसे find करेंगे, अ समझा आपको, 4 points से line draw की, वो line पर ही 2 ऐसे coordinate लिए है, जिसके, जो point ऐसे लिए है, slow point, जिसके coordinate आपको easy लिख सकते है, फिर उससे ये formula जिस करके आपको answer निकलना एक T upon as square, वो हो गया graph से, अभी हम लोग unknown mass by graph निकलने वाले है, तो ये में just standing graph कर रहा हूँ, किसी line पे, किसी line जो मेरा unknown tension का value है, unknown length, LX square, LX square का value, आपके इस observation table, range number 44 पे, जो observation table है, first observation table, उसमें L square के column में, LX, last row जो है, उतर मुझे value जिख रहा है, वो है, last row है, 110.25, L square के value, फिक है, तो ये value आपको, अभी एक L square wire system, तो y-axis पे 110 की तरह हो आपको देख रहे, तो 110 कुझे इदा खीक है, लेकिन आगे 0.25, 110.2 आपको देख सकते हैं, 110.2 नहीं देख सकते हैं, 110.2 नहीं देख सकते हैं, 110.2 हम लोग लोकेट नहीं कर सकते हैं, तो ये number pass से काम है, तो इसको हम लोग 110 ही पकड़ेंगे, 110 की नही आपको में, वो value इदर सर्च करना है, फिर 110 से सीधा एक line इसको प्लॉट हो, सीधा एक line अपने इदर प्लॉट कर दिया, ये value जिदर intersect होगा, वो आपका रहेगा unknown tension, that is, इसको just point out गोरो, वो आपका unknown tension रहेगा, इदर में दूर है 100, ठीक है, अब ये 100 के लिए से लेके, हम वो आपको कालिकुरेशन सेम करेंगे, ये आपका value जैसे में आपको समझा, ये जो reading रहेगा आपका, गो इदर सर्च करते, इदर से सीधा एक projection, ये पिर reference line, और उस line पे इदर intersect करेंगा ये line, इदर से सीधा एक projection इस point पर आएगा, ये जो भी number रहेगा आपका, 110 हो या फिर रोड़ डाउन करना है, वो रोड़ डाउन करने के बाद, आगे calculation जैसे में आपको इसी है, mx is equal to, किदर, t upon s, विरका value अपका, ग्राफ का, into lx square, divided by 90, अभी इसमें 1x, sorry, ये करने की ज़रोच में sorry, में sorry, तो हमारा जो value मिला है, tx, उसको divided by 90 directly करोगे, तो भी आपका unload mass मि अभी इसलों दावी एवाद, इसलों मुझे मिला 100, 100 इंक ये 10 दाउच 2 4 बूला हूँ, 10 दाउच 2 4 और दिवाद by 90, तो इसमें चेह 0 गया, अभी मुझे क्या मिला है दार, 10 अपो 98, तो मैं क्या करता हूँ, तो मैं क्या करता हूँ, तो अटि लोग अग अग 10, लोग 98, 10 to 10 raise to 4, यह unknown mask के लिए यह formulas कर जाए, अगर आपके नंबर एकदम round up हो, या फिर इसलिए आपके division में जाए ता आप directly भी mask एक सकते हो, अभी इसमें round up number नहीं है, इसलिए मैं log of 10 minus log of 98 कर रहा हूँ, आप 98 का reciprocal देखके भी shortcut कर सकते हैं, okay, so log of 10 बतल कराएगा, anti log of